गुड मॉर्निंग नमस्कार श्वाकत आपका हमारे चैनल जी एस अश्टिडी 94 में और दोस्तों में यश्ट तो दोस्तों न्यूस्पेपर के मुख्य प्रिष्ट का जो भाग होता जिसे हम आप संपात किया एडिटोरल के नाम से जानते हैं उसके बारे में हापर बीच आप ब्रिज भूसर्ण सरंड सिंग पर आरूप लगा रहे हैं बहुत ही संवेदन सील है जिहां दोस्तों यह वही ब्रिज भूसर्ण सरंड जी है जो भारती कुष्टी संग के इस समय अध्यक्ष है और कैसर गंज से सांसद है और जो भारती जनता पार्टी से संबंध रखते ह और यही ब्रिज भूसर्ण सरंड सिंग जी है जिन्होंने विनेश फुगाड जो है उनके उपर भी इन्होंने आरूप बहुत पहले भी लगाया था जब ओलंपिक का गिम चला तो उन्होंने कहा था कि इन्होंने देश के संसादनों का दुरुपयों किया है देश के साथ ठीक है ये कोई बाहरी कोच से सीख रही थी और ये सब बातें जो है कि हमारे देश के लोगों के साथ सेर नहीं की और जिस वज़े से आपने देखा होगा कि इनके प्रतिबंद की भी बात हो रही थी पर इन्होंने माफिय मांगा उसके बाद इनके पक्ष में सारी बातें तो कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि बिनेस फोकार जो हैं कि पूर्वा ग्रह से पीडित हैं और अपने पिछला सम्मान बचाने के लिए ये बिरिज भूसर के उपर इस तरह के मनगणत आरोप मड़ रही हैं पर मैं आपको एक चीज बता दूँ दोस्तों यदि इतने सारे ख खत्म हो गया है जो खेल मंतरी है अनुराग जी उन्होंने संग्मात के माध्यम से लोग को समझाया और वचन बद्ध दिया कि यदि किसी प्रकार की जो आप लोग संगीन आरोप लगार हैं यदि इस प्रकार की संगीन आरोप पाया जाता है तो बिरिज भूसर सरन हो या को कोई और उन्हें बक्षा नहीं जाएगा ठीक है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे देश में बहुत ज़्यादा खेल के प्रती लोगों का रुजहान नहीं है पर जब से हरियाना की कुछ बच्ची आएं और स्पेसिल में करता हूं कि जब हम कुस्ति की बात करते हैं तो सबसे अवल स्रिनी में यदि कोई राज्य है वो हरियाना है किस पकार से वहां के माबाप अपनी बेटियों को इतनी बढ़िया तालीम देते हैं और जिस पकार से उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत करके यहां पर आई हैं अभी हमारे और आपके समाज की या अपनी र है हमारी जो अर्थोडॉक्स टाइप की सोच है संकीर मान सकता के हम लोग हैं यही कारण है कि महिलाओं को हम ऐसे खिलो में भागिदार नहीं कराते हैं या फिर उन्हें भेजते नहीं हैं अब सोचिए अब यदि इस प्रकार के आरोप लग रहे हैं भारती कुस्ति संग के अध्यक्ष के उपर तो कितने बाप कितने भाई अपनी बेहनों को अपनी बेटियों को भेजेंगे इस कुस्ति जैसे गेमों में क्योंकि हर जगे देखे पार्शियलिटी हो रही है तो मेरा मनना यह है कि चाहे नर्सिंग हो ठीक है चाहे साक्षी मली को चाहे बिनेश बाटने जंतर मंतर पर गई और उन्होंने कहा कि मुझसे जो भी हर संभव मदद होगा मैं करूंगी और आप लोगों के लिए मैं स्टैंड लोगी तो बहुत बड़ी बात है तो काने का मतलब यह है कि अवश्यक्ता है कि इसमें बड़े स्तर पर जांचो और इस वकार कि य आपके एक माँ, एक बाप, एक भाई अपनी बहन को अपनी बेटियों को ऐसे खेलों में भेजेगा अन्य थालों का बिस्वास तूट जाएगा उन्होंने कहा है विनेस फोगाट ने कहा है कि जिस पकार से यौन सोशन हुआ है यह बहुत गलत है और यदि आपको प्रूप चाहिए तो कुछ महिलाएं खुल कर सामने आ सकती है जो कि महिला खिलाडी है अन्य राज्यों की है हलांकि मेरे साथ यह यौन सोशना नहीं हुआ है पर उन लोगों के साथ हुआ है सोचिए हमारी सरकारें चाहे राज्य सरकार हो चाहे किन सरकार हो जिस पकार से महिलाओं को प्रमोट कर रही है, खेल के प्रती और कुछ ऐसे चुनिंदा लोग हैं, जो इन बेटियों की जिंदगी खराब करने पे तुले हुआ है, उनका यभी आरोप है यदि कोई अस्विकार कर दे उनके इस प्रोपोजल को तो किस प्रकार से वो महिला खिलाड़ी का जीवन भी बरबाद कर देते हैं इसलिए कुछ महिलाएं पूरी तरह से यौन सोसरन का सिकार हो चुकी हैं और अभी भी वो उनके साथ इसी प्रका का बरताव किया जा रहा है, जो महिलाएं भारत में किस पकार से छट जाती है उसका यही कारण है कई दिनों सो महिलाएं बाहर बैठी रहती हैं इस भीट में कि मुझे पहले बताया जा कि मुझे इस गेम से बाहर क्योंकि आगया पर कोई भी इस पस्टी करन या कोई लिखित जवाब नहीं दिया जाता क्योंकि क्या लिखित जवाब देंगे क्योंकि उनकी तो सोजी समझी रुननीती है तो ऐसे बिशों के लिए भी आपको स्टेंड लेना पड़ेगा कोई ज़रूरी नहीं है कि नहीं किसी नेता को जीताना है कि आज हमारे देश में हरियाना जैसा राज जिस पकार से निखर कर आया है अन राज्यों के लिए प्रेना का सुरुद बना वहां की बेटियों जिस पकार से महिलाओं की अंदर एक क्रांती डाली एक ज्वाला भर दी तो उसके लिए हमें प्रतिबद्य होना चाहिए उनका सुक्रिया आदा करना चाहिए तो अब हमें जरुवत है उनके स्टेंड के लिए मैंने चली मैं मानता हूँ यदि ये गलत तरह से आरोप मला जा रहा है ब्रिज भुसर और सरुन सिंग के उपर फिर भी इस विशय का गंभीरता से जांच होना चाहिए और इस प्रकार की कोई भी लीता पूती मिले तो अवश्य उस पर कारवाई होनी चाहिए हलांकि ये पहली घटा नहीं है राज कुस्ती संक्ययदी में बारे में बात करूँ तो छेतरी अधार पर जब आप अलाबाद जैसे जगहों पर जाएंगी जहां पर कुस्ती के प्रमोट किया जाता है तो वहाँ भी कुछ मैल आएं हैं जो योन हिंसा का शिकार हो चुकी हैं और कोई और नहीं करता है उनके कोच करते हैं उनके कली करते हैं उनके अध्यक्ष करते हैं तो इस तरह की समस्साइं तमाम जगह पे है मैं मानता हूँ कुछ चुनिंदा लोगों की वज़े से आज पूरा शमाज बदनाम हो रहा है एक इनसान की वज़े से सब लोग एक दूसरे को हीन बावना या सक की नजर से देखना लगती है इसलिए मैं भारा सरकार से भी गुजारिश करना चाहता हूँ कि इसमें किसी प्रकार का ठोस कदम उठाए और नित्रों आप लोग क्या सोचते हैं अपना भी विचार जरूर कमेंड बाक्स में जाकर दीजिएगा कि आपके अनुसार क्या होना चाहिए जिस पकार से महिला खिलाडियों के दोरा और पुरुस खिलाडियों के दोरा उन्हें सहयुक दिया जा रहा है महिलाओं को और उनकी विचारों का समर्थन किया जा रहा है उनकी आरोपों का समर्थन किया जा रहा है कि यहां बिर्ज भूशन ने ऐसा किया है तो आपको नहीं लगता कि इसकी जांच होनी चाहिए तो आज के लिए इतना ही नमस्कार धन्यमाद जये